नमस्कार साथियों आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल को एके शुड़ी वे टेस्के में CDP की जो प्रेक्टिस चल रही थी हम लोग तीन वीडियो कवर कर चुके थे एज चौथा वीडियो है इसमें सारे सेलेक्टर कुष्चन एवें प्रीवी से कुष्चन सामिल किये गए हैं जो कि सीधी तोर पर परिक्षा हम पूछे जाते हैं आपके सीटेट और एमपीटेट के लिए बहुत ही मात्मूर्ट वीडियो है तो लाइक, कमेंट और सेयर जरू करें अपने साथियों को भी इस चैनल के बारे हैं बताएं इस चैनल के माद्यम से आपको फ्री नोट्स एवं फ्री सिक्षा पिदान की जाती है तो इस तरह से हम हमारा एक मात उद्दिश है कि आप लोगों की अधिक से अधिक हेल्प हो सके और आप लोगों को कम समय में बहतर सिक्षा दी जा सके तो नोट्स पर आप करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना होगा वहाँ पर आपको हमारा भार्षिप नमबर में लेगा उस पर आप मैसेज करेंगे वहाँ से आपको ट्रेटर सारे नोट्स पतान किये जाते हैं चलिए साथियों शुरू करते हैं देखते हैं आज का कुस्चन पहला है कुस्चन गार्डनर ने साथ बुद्धी का अधिमान नेधायत किया इसमें से कौन सा नहीं आपको बताना है सामान संबंदी बुद्धी भावनातमक बुद्धी अंतर व्यक्तिक बुद्धी भावातमक बुद्धी में तो किया सभी आंसर रहें का आपको बताना है तो इसका सभी आंसर क्या है भाव नात्मक बुद्धि अगला कुश्चन है आपका कुश्चन नमबर 27 है गटना और बस्तुओं के बारे में एक बच्चततार के कुरूप से सूच सकता है प्याजे के चाणों की समंद में सही कतन बताना है आपको option नमबर याप का sensor Early तो कियासार आपका मूरत संचालन पकरिया अगला कोश्च चेgano देखिए अगला question है 28 साय योगात्मक रणनी थी कि किस सेणी में महला निम्ण से संबंधित नहीं आपको बताना है स्विकार्ता से प्रतिरोध से किनांति से और अनगूलन से क्या सही आंसर है 28 का तो प्रतिरोध आपका सही आंसर है अगला question देखिए अगला question है 29 ब्यक्तिक भेनिता के मिलन के संबंध में एक अध्यापक की भूमका होनी चाहिए क्या होना चाहिए आपको बताना है option number यह है आपका ब्यक्ति के देश्टिकोन अभिरिची योगता को जानने के प्रयास option number B है ब्यक्ति आधाकारत पार्टमक को उनकी आउसकता के अंसार समझने की कोसिस option number C है उपरोग दोनों, option number D है उपरोग मैंसे कोई नहीं क्या सही आंसर है आपका उपरोग दोनों अगला question देखिए, question number 30 है बिद्ध्याले के छेत में रचनात्मक रिद्धार्टों को जानने के लिए इनमें से कौन सा उपागम नहीं है आपको बताना है उच्छ सिक्चा के साथ option number C है सम्रद्धी करण के कारिकर्मों दो जब बेचाहे तपड़ाएंगे तो इस तरह से आपको बताना है क्या सही अंसर है इसका सम्रद्धी करण कारिकर्मों के द्वारा अगला question देखिए, question number 32 है question number 32 है नैदानिक परीच्छा का मुख खुद्धिस है वो क्या है आपको बताना है option number यह कक्छा में प्रिदाइसन की दोरां समन्त या कमजूर छेत को चिन्नित करना option number B है उप्चारात्मा कारिकर्म की विश्यस प्रकृति की आवस्सक्ता option number C है अकाद में घटनाओं की कारणों का पता लगाना option number D है चात की कटनाईयों की विश्यस प्रकृति को जानना क्या साही आउसर है आपका अकाद में घटनाओं की कारणों का पता लगाना अगला question देखिए, question number 33 है question है, नेचली का अक्षाओं में सिक्षण की खेल पत्दिती मुल्ली रूप से आदा रहे थे, किस पर आदा रहे थे, सारी रिख सिक्षा कारिकरमों की सिद्धान्त पर, option number B है आपका section पत्दितियों की सिद्धान्त पर, option number C है, विकास इवन ब्रद्दी के मनुवेग्यानिक सिद्धान्त पर, option number D है, आपका section के समाज सास्त्रिय सिद्धान्तों पर क्यासा यांसर है 33 का, विकास इवन ब्रद्दी के मनुवेग्यानिक सिद्धान्तों पर कुश्चिन नम्ब आगला देखिए, कुश्चिन नम्ब थारडि फूर है, पितक पितक समा जाती है, समुहों के व्यक्तियों के प्रती बच्चों की अविवरत्ति साधरन डित्या आधारत होती है, किस पर आधारत होती है? option number ये है आपका उनकी अव्वाकों की अविरत्ती पर उनमें सम कक्षियों की अविरत्ती पर option number C है दूर दर्शन की प्रभाव पर option number D है उनकी सहोधरों की अविरत्ती पर क्या सही आंसर है उनकी अव्वाकों की अविरत्ती पर अगला question देखिए question number 35 है प्राथ्मिक विद्यालेओं के बालकों के लिए निम्न में से किसे बहतर मानते हैं option number यह है आपका वीडियो अनुरूपन को option number B है पिदर्शन को option number C है स्वयम के द्वारा किया गया अन्भाव option number D है इस सभी तो क्या सही अंसर है आपका स्वयम के द्वारा किया गया अन्भाव अगला question देखिए question number 36 है विद्यारतियों के अच्छे मानसेक स्वास्त को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक माहत्पून है आपको बताना है option number E है आपका सय सेक्च्चर क्रियाओं का प्राउधान option number B है अभिवेक्ति की सुतंतिता option number C है आपकी रुचियों की बहनता option number D है अध्यापक की भूम का इबंव विद्यालाई बात ब़रन क्या सच्छीन, लिए इस रूप से सच्छ्त बनाएगा उप्सन नमर वी है ये शिछक्शकों के लिए कम आशन करे औहिसाइ ora नमर औहीविशय विसेड Add話 में सहायव होगा बतानी है यहापर ऑप्सन नमर डी है ये सहयों येवं सारी रक्संतुलिन का बिकास करीगा, क्या सही, आंसार है, ये सही, हो ये, हम सारी रक्संतुलिन का बिकास करीगा, अकला कुश्चन देखिए, व्रक्ति दूसरों के परवार को देखके, शी represented, ना कि पित्यक्ष अनभाव से उसको कहा जाता है सामाजिक अधिगम, option number B है, अनवंधन, option number C है आपका, ट्रायोगिक अधिगम, option number D है, आकस्मिक अधिगम, क्या सही अंसर है आपका 38 का, सामाजिक अधिगम, यदि साथियों वीडियो पसंद आ रहा हो, तो like, comment जरूर करें, अधिक से अधिक share करें, साथियों आप अपना support ब कोशन देखिए, question number 39 है, एक सक्षक बिद्यारतियों में सामाजिक मूल्यों को विक्सित कर सकता है, किस माध्यम से कर सकता है, वो आपको बताना है, option number D है, महान व्यक्तियों के बारियां बूल कर, कहानी सुना कर, option number B है, आपका अनुसासन की अनुभूती को विक्सित करके, answer number C है, आदाइस रूप से बरताव करके, option number D है, उन्हें अच्छी कहानिया सुना कर, किस तरह का answer है, आदाइस रूप से बरताव करके, अगला question दीखिए, question number 40 है, कौन सा सिध्धान्त व्यक्त करता है कि मानव मस्तिक्स एक बर्व की चट्टान के समान है, जो की अधिकांस च्छिपी रहती है, ठीक है, आपको बताना है, गुण सिध्धान, प्रकार सिध्धान, मनु विसलेशनात्मक सिध्धान, option number D है, व्यवहारत्मक सिध्धान, क्या सही है आदाइस का, मनु विसलेशनात्मक सिध्धान, अगला question देखिए, मन का मांचित सम्मंदित है, किस से बढ़ाने की तकनीगी से, option number B है, साइसेक कार की किरिया योजना से, option number C है, मन का चित बनाने से, option number D है, मन की किरिया सीलता पर अनुसंदान से, question number 42 है आपका, question number 42 देखिए, छोटे से शारतियों में निम्न में से कौन सा लक्षण पठन कठनाई का नहीं है, आपको बताना ह अप Soruz निमरी है आपका पठन गती ऊपठन प्रभाय में इस मुझे अज़ाने मोथ बहुर्थ्याजाने यहां आपसरन नम्र देखिए étajakि शुर्भ कि अगला सत्साथे यहां सत्सार में कभए से स्यंपनी में करत आथ यहिस्वा सब्सूर scarcity समाज की बहु भासक विशेष्टा को देखा जानी चाहिए कि समाध्यम में आप्सन नमबर यह आपका विध्याली जीवन को सम्रत बनाने के संसाधन के रूप में आप्सन नमबर बी है विध्यार्थियों को सीखने के लिए अभी प्रेरत करने है तू सिक्षक योगता की चुनोती के रूप में आप्सन नमर वी है सी है आपका सिक्षार्थियों के लिए विध्याली जीवन को एक जटल अनभव बनाने के रूप में एक कारक के रूप में आप्सन नमर डी है आपका आपका सिक्षण अधिगम प्रिकिरिया के बाधा के रूप में क्या सजयांसर आपका फोटी थरीका विद्ध्याले जीवन को सम्वनत बनाने के संसाधन के रूप में अगला कुश्चन देखिए कुश्चन नमर फोटी 4 है एक सिक्षक को साधन संपन होना चाहिए इसकार्थ है उसके पास परियाप्ट धन संपदा होनी चाहिए उप्सन नमर बी है उनका अधिकारियों के उच इसतर से संपर्क होना चाहिए Option number C है आपका उन्हें अपने विध्यारतियों की समस्याओं को हल करने को परियाप्त ग्यान होना चाहिए Option number D है विध्यारतियों के बीच उनकी पिसेद्धी होनी चाहिए क्या सही आंसर है उनका उन्हें अपने विद्ध्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का परियाप्त ग्यान होना चाहिए क्वेश्चन नमर्फोर्टी फाइब देखिए ब्यक्ति का सिक्षालती एक दूसरे से किसमें भिन होते हैं विकास की दर में विकास के किरम में अगला कोस्चन देखिए 46 है सतत एवं ब्यापक मूल्यांकन में ब्यापक मूल्यांकन सब्दा वली का तात पर है क्या तात पर है ऑप्सन नमर ये देखिए सभी बिसियों का मूल्यांकन ऑप्सन नमर भी है सह सेक्षक चेत का मूल्यांकन Option number C है सेक्चक एवं सेक्चक छेत का मुल्यांकन Option number D है सेक्चक छेत का मुल्यांकन क्या सही answer है 46 का सेक्चक एवं सेक्चक छेत का मुल्यांकन अगला question देखिए question number 47 है मुल्यांकन का उद्देश है मुल्यांकन का क्या उद्देश है आपको बताना है Option number A है बालकों को धीमी गती से सीखने वाले एवं प्रतिभा साली बच्चों के रूप में लेवल करना Option number B है जिन बालकों को उप्चारत्मक सिक्चा की आवज सकता है उनकी पहचान करना Option number C है अधिगम की कठनाईयों वा समस्याओं को अपनी समस्याओं वाले छेतों का पता लगाना Option number D है आपका उत्पादक जीवन जीने के लिए सिक्चा की सीमा तैयार कर पाई को पुष्टी पूसन पिदान करना क्या सही आंसर है तो आपका Option number D एकदब सही आंसर है उत्पादक जीवन जीने के लिए सिक्चा की किस सीमा तक तैयार कर पाई है को पुष्टी पूसन पिदान करना Question number 48 देखिए कच्चा में विद्ध्यारतियों की रुची बनाये रखने के लिए सिक्चक को उचे थे या आवस्चक है Option number A है आपका स्याम पट का प्रयोग करना Option number B है चर्चा करना Option number C है कहानी कहना Option number D है पैसने पूचना क्या सही आंसर है आपका पैसने पूचना Question number 14 आयन देखिए दवाओ को कम करनेए येवं परिक्चाओं में सफलता के लिए क्या आवस्च्च आपको बताना है Option number A है आपका कम अवधी में परिक्चाओं में अंतरन कम अवधी की परिक्चाओं में अनतरन क्या सब्सक्राइब कम अवदी की परिख्छावं में अंतरमाइब कुस्चन नमबर 50 है जो की लास्ट कुस्चन है आज का बिवेच नातमक सिक्चा सास्त का एधन विस्वास है कि एक सिक्चक को हमेशा कक्छा कक्छ के अनदेशन का नेतवत्त करना चाहिए सिक्चार्थियों को सुतंत रूप से तरक नहीं करना चाहिए option number C है बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं आप प्रसांगिक है आपसर नमर डी है आपका सिक्षार्तियों के अनभा और पित्यक्षन महत्पून होते हैं क्या सही अंसर है आपका सिक्षार्तियों के अनभा और पित्यक्षन महत्पून होते हैं साथियों तो यह था आज का वीडियो जो की चौता था अगला आपका पांचाँ वीडियो आएगा तो कैसा लगा साथियों वीडियो जरूर बताएं यदि अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें साथियों वीडियो को पसंद आए लाइक करें कमेंट करें अधिक से अधिक से शेयर करें हमारा सायोग करते रहें हम आप लोगों के लिए बहुत मेनत करते हैं और अपना सायोग बनाए रखें साथियों यदि आपको नूर्ट्स कियाओ सकता है तो इस चैनल के माद्धियम से आपको फ्री नूर्ट्स प्रदान किये जाते हैं आप डिस्क्रिस्प्शन में जाएंगे जहां से आपको हमारा वाट्सिप नंबर मिलेगा उसके उस पर मेसेज करके आप नूर्ट्स प्रदान प्राप्त कर सकते हैं तो ठीके साथियों फिर मिलेगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार साथिए